पहले कॉलर हमारे साथ हैं सोनिका जी पटियाला से स्वागत है आपका अच्छा यह शादी शुदा है नगरा है यह शादी शुदा है अजिए है श्यादा अचाब फिकर नहीं करें और एक आसान इसका है और यह उता ऐलो वीरा का सिर्का सिर्का ऐलो विरा का सिर्का जारा Oct 2 पीर रोजाना रात को पानी में मिला कर एक गिलास पानी मिला कर पला दिया करिए आपकी बैच्ची का ठीक होना उम्किन है नेक्स्ट कॉलर है राजवती तुगलकाबाद से हमारे साथ स्वागत है आपका अधिन जी नमस्वाद जी आदर है है जी जी बताइए अब मेरे दो पूजने पैरों में कम सोलब सालोगी प्रेट भी सापने होगे और गैस बहुत जादा बने प्रेट में बहुत गर्ली बनी और एलर्ट तो मैंना आपके हम फॉन कर रहा तो इन्होंने मुझे वी और फिर खांग लिया आपने आपने मैंना आपके हम फॉन कर रहा कर लिए इस सिर्का मिला आपको इस्तमाल करने लगी पिर का आज ही आया और तो मैं आपके बिमारी बता रही कि एक तो मेरे सूजन है एक प्रेट साप नहीं होगे जैस बहुत जादा बने हैं और यह पित पन तो बहुत जादा अब ऐल अगरवाल हर्यान से हमारे साथ स्वागत है आपका हलो राम राम हंकेम जी जी आदा बताई जी जी मैं भी आपको illusions का डिये जी बताई हमारी महिबूबा को दिक्क देरी जाने मन को तुटलीफ में है प्षे दिक्क देरी इनको एक इस दर्द बहुत होता है दूसरा नंबर जी उसको पाने की भी दिक्कत है सफ़ेद पानी आता है हाँ जी सफ़ेद पाने की दिक्कत है तिर में दर्द बहुत रहता है ठीक उसकी वज़े से खान पान पेट के अंदर गैंस बहुत बनती है भाराजी बहुत जादा गैंस की दिक्कत है इतनी तकलीफ होती है गैंस की तो दिक्कत हिमत इतना तजाब बनता है तो महाराजी कुछ किर्पा करिए आप उनकी अपनी महवववा की उमर बता दिये खाली मुझे तीस साल है जी ठीक है और देखिए मैं भी आपको अच्छा नुस्का बताता हूँ और आप खुद बनाई हैं अगर वाकर आप उनके चाहते हैं तो अपने हाथ से घर में बनाना और वो यह है के आपको लेनी है 200 ग्राम अलसी 200 ग्राम आउला 200 ग्राम सौफ और 200 ग्राम धनिया 200 ग्राम अलसी 200 ग्राम आउला 200 ग्राम सौफ और 200 ग्राम धनिया और इसमें 1.500 ग्राम मिलाएए कलोंजी का नमक आता है नमक कलोंजी कहते हैं या एस्टेक कलोंजी कहते हैं यह रसायन होता है कलोंजी का इसमें 1.500 ग्राम मिलाकर और इसको घर पर पौडर बनाएं कोई भी चीज पिसी पिसाई लाएंगे तो असरदार नहीं होगी क्योंकि आप अपने महबूस से तालुक की बात कर रहे हैं तो घर में ही पौडर बनाएं और तीन-चार गिराम तकरीबन एक टाइम में दे सकते हैं बसे एक टाइम में फाइदा ओना शुरू हो जाता है बहुत जलूरी हो तो दो बार भी ये एक छोटा चाय का चमच होने एक बार से दो बार तक पानी से जिया करें और 5 बार गरम पानी पीने मेरी तरफ से तो उनको फाइदा होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है नीलम हरियाना से हमारे साथ स्वागत है नीलम जी आपका नमस्कार जी नमस्कार अधियम जी से बात वाचती है जी नीलम जी आदा बताईए क्या सवाल है परेना मुझे आदा मरे मुंते शकषें परेशानी है जुक बनता है। भीज़ बता है, और उनला ने मस्तितना कुछ बनता है। मक्तिकना कफ बनता है। कुछ भी ने खार जबती है ते जी ठीकिए अच्छा देखिए सॉंट और अलसी आप लीजे और अलसी को थोड़ा भून लीजे जिसे तीन सो ग्राम अलसी तो दो सो ग्राम सॉंट लेनी है और अलसी को थोड़ा भून के पौडर बनाना है और फिर ये एक चमच रोजाना इनको दिया करें और अगर शुगर वगरा नहीं है तो शहद में भी डाल सकते हैं ये जितने ये वजन है इनका इतने ही शहद में डाल दीजे और एक चमच इनको दिया करें वज़रत हो तो दो बार भी दे सकते हैं गरम पानी से और पांच बार ग कफ का, बलगम का इलाज है, और जो ये सीधी नहीं चल पाती है, उसके लिए गौन आता है, गौन सिया, काला गौन कहते हैं इसे, मुश्किल से मिलता है, और असली ही लेना, रो मेटेरियल लेना, पिसा पिसा है नहीं, कोई भी कितना भी का है, और ये अधा गिराम सुबा, अ खरीब हैं तो पानी से, दो बार आदा आदा गिराम ही देना, इससे जादा खुराक नहीं दे सकते, आप देखेंगी कि इस उमर में भी ये सीधी हो गई, और इनके हात पैरों में एक दम तवाना ही आ गई, ताकत भर गई, और ये सो दो सो गिराम खरीद के, आप इने आद बहुत मदद करेगा, जिन्दगी में हर जगा पर आपकी मदद करेगा, नेक्स्ट कॉलर हैं, दिवान चुंद जी, पत्याला से हमारे साथ, स्वागत है आपका, नमस्कार जी, जी नमस्कार, जी है अदा, हमने जी अपनी लड़की के बारे में पूछना था जी, नाम उसक ब्लेडिंग बहुत ज़्यादा होती है, जी, चीक, हाँ देखिए, एक सिर्का आता है, अभी शाद आपकी घर से फोन आया था, या ये दूसरा कॉल है, ये सिर्का आता है, अलो विरा का सिर्का, अलो विरा का जूस तो सब पीते हैं, लेकि सिर्का उस से सो गुना फाइद से मंद होता है, तो तीन चमच रात को पानी में एक गिलास पानी मिलाकर रोजाना बच्ची को पिलाया करें, और उपर वाले से प्रात्मा भी करें, बच्ची का ठीक होना मुम्किन है, चले इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है, दिल्ली से हमारे साथ अरुन जी, स्वागत है आ अधावर साथ, बता ये क्या सेवा करूं, अरे वाइब को माजून आर के दे रहे हैं हिंगी, तो क्या उनकी कुछ खांसी थोड़ा सा बढ़ा नहीं लग रहा है, हल्का मुल्काई, खांसी बढ़ावा लग रहा है, मैं लो फोड़ी से हमें, नार्मल थी अंग्री दवाई प्रकाई थी, वामने फिर्शे देना तुरू किया, तो फोड़ा-थोड़ा सा होने लगी ही, कितने दिन से दे रहे हैं? पांच दिन से दे रहे हैं, जब ये कंट्रोल करने लगे, ये आट-दस दिन बाए थोड़ा-थोड़ा फाइदा शुरू करती है, और जब ये कंट् फिर अपने डॉक्टर के मश्वरे से कम करना दवाई एक दम से छोड़ नहीं सकते हैं क्योंकि काफी ऐसी मरीज़ा हैं जिनको काफी परिशानी हैं तो जैसे जैसे यह कंट्रॉल कर है वो दवा को कम कर सकते हैं और फिर डॉक्टर के मश्वरे से उसे छोड़ भी सकते हैं ले प्रवीन जुड़े हैं स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार मैं नालगर से बूल रही हूं मेरी उमर 55 है और मुझे ज्वाइंट स्पेन की प्रोब्लम है पांट से साल से प्रोब्लम होती है मुझे उटते हुए जैसे नजसे मेरी कठी हो जाकते हैं ऐसी प्रोब्लम है मुझे चीक है अच्छा देखिए एक कच्छी दवा एक ऐसी भी है रहो मेटेरिलिस जिसे कहते हैं कि अगर उसे सो दो सो गिराम खरीद लो और उसे इस्तेमाल करना शुरू करो तो ये खतम होते होते आदमी को फाइदा मुम्किन है लेकि सहीं बरतना क्योंकि पांच-छे साल से जो आप तकलीफ उठा रहे हैं मुझे आपसे पांच-छे महीने चाहिए कि ये आईरवेदि की यूनानी दवा बता रहा है और वो भी रौ मैटेरियल एक गौंद आता है इसे गौंद सिया कहते हैं सिया मतलब काला है काला गौंद कहें दीजी या गौंद सिया है यह राव मेटेरियल ही लेना यानि कच्ची दवा लेना कोई का है पिसावा है कोई का है टैबलेट है बिल्कुल नहीं यह आपको खुद लेना है खुद बनाना है इसका पाउडर बना लीजे और इसका पाउडर बना के देखिए यह चुटकी कहलाती है चुटकी ऐसी आप रईस आदमी लोग हैं तो जूस भी पी सकते हैं सब को सबसे फाइदा होता है चर्वी वाला दूद मत पीना अगर इस उमर में चर्वी वाला दूद फाइदा नहीं करता तो देखे आठ दस दिन मुझसे कुछ मत कहना यह आठ दस दिन के अंदर आपको फाइदा क्या दिक्कत है आपका मुष्कार अगुंसाब जी बताईए जी आदा तब मेरे को प्रॉब्लम दीए विरना हाथ तरह में खिचाव रखता है क्या दिक्कत है आपको बहुत छोटी उमर में इस्ती तकलीफ आपको क्या करते हैं ऐसा फाक्ट्री का मैं फाक्ट्री कोई मेहनत मेहनत करते हैं जादा मैहनत नी करता है बैट रहना होता है अच्छा अच्छा देखिए ये इस उमर में जल्दी शुरू हो गई आपको कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से ये सब हो रहा है और देखिए एक दवा भी बता देता क्योंकि काफी लोग ये सोचते हैं कि दवा नहीं बताते हैं और हम कैसे बनाएं हम कहां से मगाएं कैसे करें तो एक दवा आती है कैपसूल टी केर टी फोर टाइगर सुबा शाम खाने के बाद एक एक कैपसूल खाएं और निश्चिंत हो जाएं देखिए वही मैं आपसे क होंगा पांच आठ दिन दस दिन के बाद आपको फाइदा शुरू होता है ये औरिजिनल दवा होती है या फिर आप गौंसिया लें और उसको इस्तमाल करें आदा आदा गिराम तो फाइदा मुम्किन है